Hello everyone, this is Ravi Chandra UPSC CSE welcoming all on Samarth IAS and Judiciary. देखिए S Jagannath versus Union of India की बात करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में, जिसमें बहुत इंपॉर्टेंट केस लॉ में बात करी गई थी श्रिम्प फार्मिंग, श्रिम्प कल्चर की और प्रॉन फार्मिंग की हम बात करें, एक तरीके का एक्वाकल्चर मेथड है। Environment Protection Act 1986 के अंदर आपको जो सिलेबस है ना उसमें दिया हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट केस लॉ है, लैंडमार्क जजमेंट माना जाता है। ठीक है, तो आपको मैंने जब पढ़ाया था Environment Protection Act तब मैंने बात करी थी कि मैं इसके बारे में डिटेल में बात करूंगा। बहुत इंपॉर्टेंट केस है, आइए इसके बारे में बात करते हैं और ध्यान से समझते हैं एक एक प्रोविजंस को, एक एक फैक्ट्स को। आपको एक एक पॉइंट पेपर में लिखना है, बहुत इंपॉर्टेंट केस है। ठीक है, इसमें हुआ क्या था, कुछ एक दो मिनट आपको फैक्ट्स बताता हूं। एस Jagannath साहब जो है वो एक लीडर थे, पॉलिटिकल लीडर थे, उन्होंने बहुत ज्यादा मतलब फाइट किया होता है इन सब चीजों के लिए। उन्होंने केस फाइल किया सुप्रीम कोर्ट में कि ये जो इंटेंसिव मेथड है ना श्रिम्प कल्चर और प्रॉन फार्मिंग का, जो एक्वाकल्चर का एक मेथड है, ये बहुत अच्छा यील्ड तो देता है, पैसे तो बहुत दिला रहा है इकोनॉमिकली, पर इकोलॉजिकली साउंड नहीं है। ये बात इन्होंने कही कोर्ट में, ये लेकर गए थे कोर्ट में इसी मुद्दे को कि 80,000 हेक्टेयर ऑफ लैंड जो है पिछले कुछ सालों में जो आपका श्रिम्प कल्चर है, प्रॉन फार्मिंग है, इसके तहत लाया गया है। आपका इकोनॉमी बहुत अच्छा हो रहा है, पर जो आपका मार्केट का रिटर्न्स है वो तो अच्छा है, पर एट द सेम टाइम जो इन्वायरमेंट फ्रेंडली ट्रेडिशनल मेथड था ना फार्मिंग का, एक्वाकल्चर का, उसको आपने रिप्लेस कर दिया सेमी इंटेंसिव और इंटेंसिव मेथड्स जो इन्वायरमेंट के पर्सपेक्टिव से गुड नहीं है, अच्छा नहीं है। ये बात इन्होंने कहा। आगे कहते हैं कि जो विदाउट मच कंट्रोल, जो आपका जिस तरह का फीड आप सीड यूज कर रहे हो, जो वाटर मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस आप यूज कर रहे हो, कुछ और इनपुट्स यूज कर रहे हो, जो इकोलॉजी और इन्वायरमेंट पे इंपैक्ट हो रहा है बिना कंट्रोल्ड के, आप अनकंट्रोल्ड तरीके से यूज कर रहे हो, वो बहुत हद तक इस intensified method of shrimp farming की वजह से इंपैक्ट हुआ है आपका एग्रीकल्चर, आपका इन्वायरमेंट एरियाज। आगे कहते हैं कि क्योंकि जो स्टेट्स हैं वो कंटिन्यूअसली बड़े बड़े बिजनेस हाउसेस को अलाउ कर दे रहे हैं, लाइसेंस दे दे रहे हैं कि जाइए आप श्रिम्प फार्मिंग करिए, जो प्रॉन फार्मिंग है उसको करिए, एक्वाकल्चर इंटेंसिव तरीके से करिए, एक्सपोर्ट करिए, पैसा कमाइए, without considering environmental impact assessment of that particular you know aquaculture और दैट पर्टिकुलर इन मेथड। इसका बिना ईआईए किए हुए, बिना कुछ एनालिसिस किए हुए दबा के आप जो इतना तरीके से कर रहे हो, it is actually causing havoc to the ecology and environment. In the lights of these facts petition has been filed before the Supreme Court. आगे कहता है कि इशू क्या था, इशू दो थे। पहला इशू था कि क्या ईआईए इंपॉर्टेंट है, एक तो ये था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि बिल्कुल ईआईए इंपॉर्टेंट, जिसके बारे में मैंने पहले भी बात की हुई है, प्रिकॉशनरी पेज प्रिंसिपल अगर आप सबको याद हो। उसके अलावा कि क्या श्रिम्प कल्चर और जो एक्वाकल्चर इस तरीके से हो रहा है इतना इंटेंसिव तरीके से, क्या ये वाकई में इंपैक्ट कर रहा है, क्वेश्चन ये भी था। और जो 1991 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो कोस्टल जोन रेगुलेशन नोटिफिकेशन आया था, क्या उसके तहत हम इस पर्टिकुलर केस को डील कर सकते हैं, इस पर्टिकुलर एंगल से भी देखा जा सकता है क्या, ये बातें इशू थी। अब सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा उसको सुनिए।
सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि स्टेट यानी जो state under article 12 of the constitution of India has to prevent marine pollution, वो तो करना ही करना है, has to have to prevent what marine pollution, अगर मैं ऐसे बोलूं तो करना ही है at the end of the day, क्योंकि इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन है आपके ऊपर। पर सिर्फ और सिर्फ मेराइन पोल्यूशन ही क्यों, कोस्टल पोल्यूशन को क्यों नहीं प्रिवेंट किया जा सकता है? क्योंकि because coastal pollution is also part of marine pollution, you have to take the thing into a broad area, तो आपको रोकना पड़ेगा, you are under an obligation of the international rules and system, जो भी मैं बोलूं। Second point, need to maintain the balance between environment and development, ये मैंने बहुत बार बोला है, sustainable development and environmental upgradation, economic development, ये सारी बातों के बीच में आपको सामंजस्य बनाना पड़ेगा, you have to maintain a balance between this. Third point कहता है even if in the intensive aquaculture the yield is definitely higher, but the artificial the artificial feed, chemical additives and antibiotics जो यूज हो रहा है ना एक्वाकल्चर में, वो हमारे एनवायरनमेंट को क्या करे, डैमेज कर रहा है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। केमिकल एडिटिव्स, फर्टिलाइजर्स जो है, आर्टिफिशियल फीड या सीड जो बोलिए आप इसको, उसके अलावा कोई और एंटीबायोटिक्स जो यूज कर रहे हो श्रिम्प कल्चर में, ये बहुत ज्यादा इंपैक्ट कर रहा है एग्रीकल्चर को। आगे जाने से पहले आपको कुछ रिपोर्ट्स बताता हूं मैं। इस पर्टिकुलर केस के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स क्या थे वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और आपको एग्जाम में रिपोर्ट्स लिखने हैं अपने केसेस में, आपको पॉइंट्स एक्स्ट्रा मिलेगा, बिकॉज हर एक कमेटी, सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सारे केसेस हैं इन्वायरमेंट के जिसमें रिपोर्ट्स मांगी हैं, कमिटीज बनाई हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में सारे इन्वायरमेंट में तो पीएचडी करके बैठे नहीं हुए हैं वो, पहले इन्वायरमेंट में इतना कुछ होता भी नहीं था, तो उनको अलग से ग्रीन बेंचेस बनाने की बात मैंने आपको बताई हुई केसेस में, इन्वायरमेंटल कोर्ट्स बनाने की बात की हुई अलग केसेस में। ये बातें यहाँ पे अलगार स्वामी रिपोर्ट का इन्होंने ध्यान दिया, और एक द सुरेश कमेटी रिपोर्ट है उसकी बातें करी यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने। अलगार स्वामी रिपोर्ट कहती है इसी पर्टिकुलर केस के regarding that the physical obstruction by the shrimp farm cyclone protection dukes lead to problems in drainage and thereby causing accumulation of flood water in the hinterland villages. जो बाढ़ का पानी है वो हिंटरलैंड विलेजेस में, अंदर के गांव में जाकर जम जा रहा है इसकी वजह से, क्योंकि वो निकलना ही नहीं पा रहा, वहां पे वो जाने का उसका सिस्टम ही बंद कर दिया आपने श्रिम्प कल्चर से, पानी बाहर ही नहीं निकल पा रहा। आगे कहता है the right of passage of coastal fisherman affected, drinking water problems in the villages, salinization of the belts as well as neighbouring agricultural farms and loss of mangrove areas are the problems highlighted by the report which was relied on by the Supreme Court. Court ने कहा कि जो मैनग्रोव्स, जो इस रिपोर्ट कहती है कि जो मैनग्रोव, देखिए मैनग्रोव बहुत इंपॉर्टेंट इन्वायरमेंटल एरिया होता है, सबसे ज्यादा अच्छा एरिया को होता है जो इन्वायरमेंट में बहुत ज्यादा हेल्प प्ले करता है वो मैनग्रोव्स एरियाज होते हैं, जैसे कोस्टल मैनग्रोव एरिया बहुत बड़ा, ठीक है, वेटलैंड एरियाज बोलूं, ये सब इंपैक्ट हो रहा है। उसके अलावा आपका जो इन्वायरमेंटल, जो आपका एग्रीकल्चर लैंड है वो भी ज्यादा सेलिनाइजेशन हो गया, वहां पे मिनरलाइजेशन हो गया है, परत सी जम गई है वहां पे, कोस्टल एरियाज बहुत ज्यादा इंपैक्ट हो रहा है इसके वजह से। आगे कहता है shrimp ponds force the fishermen to take longer routes and the farming in the intensive and semi-intensive methods have also affected the nearby agricultural land. ये बात है अलगार स्वामी रिपोर्ट में कही। इसके अलावा नीरी का, नीरी का जो रिपोर्ट था, जो आपका इंस्टीट्यूट रिसर्च सेंटर है, वो भी कहता है, इन्वायरमेंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट, वो भी कहता है कि जो स्टेट्स हैं ईस्ट कोस्ट पे या फिर वेस्ट कोस्ट पे इंडिया को देख लो, वो श्रिम्प कल्चर से बहुत ही ज्यादा गंदे तरीके से इंपैक्ट हो रहे हैं और स्टेट्स जो है वो ढंग से इन चीजों पर नजर नहीं दे पा रहे। States are giving a lot of licenses to the big houses without even considering environmental impact assessment regarding the same topic. ये बात नीरी ने भी कही। इसके अलावा द सुरेश कमेटी रिपोर्ट भी कहता है कि भले ही श्रिम्प कल्चर आपको पैसा तो बहुत दिला देगा, पर जो पोल्यूशन है वो बहुत ज्यादा इंपैक्ट हो रहा, मतलब हो रहा है, इससे सेलिनाइजेशन हो रहा है, वेस्ट वेस्ट वाटर जनरेट हो रहा है, फर्टिलाइजर का जो यूज है, जो लॉस ऑफ मैनग्रोव्स है, बायोडाइवर्सिटी है, फ्लड कावेरी फ्लड एरियाज में या फिर डेल्टा एरियाज में, वो आपका जो वेटलैंड है ना इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस का जो रामसर साइट के अंदर है या फिर जो वेटलैंड्स हैं उसको बहुत ज्यादा इंपैक्ट कर रहा है, और पोर्टेबल वाटर का डिनायल भी इसके वजह से हो रहा है। लोग ढंग के वाटर्स का यूज नहीं कर पा रहे, जो पोर्टेबल वाटर, पोर्टेबिलिटी और वाटर लेवल भी वो बहुत ज्यादा इंपैक्ट हो रहा है। आगे कहता है कि आर्टिकल 41, 48A आपका जो डीपीएसपी है, 51A जो ईपीए के अंदर प्रोविजंस हैं, जो आपका रूल 5 है हैजार्डस वेस्ट रूल्स 1989 का, वो भी कहता है कि हर एक ऑक्यूपायर, हर एक इंडस्ट्री के पास एक ऑब्लिगेशन है कि वो जब भी ऐसा कुछ हैजार्डस वेस्ट जनरेट करता है वो स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से उसके लिए लाइसेंस लेगा, और अगर नहीं लेता है तो वो मतलब उसके लिए पनिशमेंट है। तो इस केस में कोई भी परमिशन ऐसी तो ली नहीं गई है इस पर्टिकुलर कंपनी के द्वारा, इस पर्टिकुलर सिस्टम के द्वारा या फिर इस पर्टिकुलर मैनेजमेंट के लिए। उसके बावजूद कैसे आप इतने बड़े लेवल पे दे दे रहे हो डिस्पाइट आपको पता है कि हैजार्डस वेस्ट जनरेट हो रहा है। Even section 25 of the water pollution act भी कहता है कि no person shall without the previous consent of the state board establish any industry operation और प्रोसेस जो आपको इस तरीके से ट्रेड इफ्लुएंट या स्ट्रीम्स या सीवेज में जो डिस्चार्ज करता है वो कर सकता है बिना लाइसेंस लिए स्टेट बोर्ड से। इस केस में भी नहीं लिया हुआ है। आगे आर्टिकल 21 की बात करें सुप्रीम कोर्ट ने, फंडामेंटल राइट है आपका, right to healthy life, right to environment, healthy environment. At the same time concept of polluter pays principle मैंने आपको पढ़ाया हुआ फंडामेंटल प्रिंसिपल्स में, प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल्स भी यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट ने लेट डाउन करी थी वेलॉर citizen welfare forum versus Union of India के केस में, कोई भी चीजें फॉलो नहीं हो रही यहाँ पे। एट द सेम टाइम जो 1991 का जो आपका नोटिफिकेशन आया था वो भी कहता था कि कुछ एरियाज में जो ब्रैकिश वाटर है मान लो, या फिर जो हाई टाइड लाइन है, लो टाइड लाइन है, अगर उन एरियाज में आ रहा है तो आप एज सच इतने बड़े लेवल पे इंटेंसिव फार्मिंग नहीं कर सकते जो यहाँ पे हो रहा है। डिस्पाइट आपका जो कोस्टल एरिया है जहां पे इंटेंसिव एग्रीकल्चर एक्वाकल्चर हो रहा है वो आपके high tide line low tide line के बीच में ही आ रहा है, जो कोस्टल नोटिफिकेशन में दिया हुआ है, वेटलैंड्स एरियाज आ रहे हैं, डिस्पाइट इतना ज्यादा कैसे हो रहा है डिस्पाइट नोटिफिकेशन आने के बावजूद, ये बातें कोर्ट ने कही। आगे कहता है कि रूल 28 ऑफ द सीआरजेड नोटिफिकेशन देख लो, वो भी कहता है कि किसी भी तरीके की disturbing the natural course of sea water उसको प्रोहिबिट करना है। उसके अलावा कोई भी ऐसी चीज जो नेचुरल नेचुरल ड्रेनेज ऑफ फ्लड को रोकता है उसको भी रोकना है। Even the shrimp ponds are constructed right on the bank of the creeks without leaving any area to drainage of flood waters. ये बातें आपको लिखनी है पेपर में। उसके बावजूद आप इतने बड़े लेवल कैसे करो जो कोस्टल रेगुलेशंस खुद भी कहता है कि नहीं कर सकते। तो ये बात सुप्रीम कोर्ट ने कही। डिसीजंस देखो क्या आया आगे चल के।
और भी बातें सुप्रीम कोर्ट ने कही, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगी कि section three three of the environment protection act, जिसमें बात करी जाती है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है कि वो ऐसी बॉडी को, स्पेशल बॉडी को बना सकता है जो स्पेशल एलिमेंट से डील करेगा। तो ये बात सुप्रीम कोर्ट ने कही कि कोई भी ऐसी बॉडी बनाइए उसको पावर दीजिए प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल और पोल्यूटर पेज प्रिंसिपल का इस केस में श्रिम्प कल्चर या कोस्टल जोन रेगुलेशन मेथड में वो डील करे और उसके रिगार्डिंग ये सारा प्रिंसिपल्स को अप्लाई करे। आगे कहता है no shrimp culture pond can be constructed और setup within the coastal regulation zone as defined in CRZ notification of the 1991. This shall be applicable to all seas, bays, creeks, estuaries, rivers and backwaters, and this direction shall not apply to the traditional and improved traditional type of technologies. अगर कोई improved traditional technology है उस पर नहीं लागू होगा, ट्रेडिशनल पे लागू नहीं होगा। पर अगर इस तरीके से इंटेंसिव एक्वाकल्चर कर रहे हो, चाहे किसी में वेटलैंड में तरफ करो या फिर आप क्रिक्स में करो, रिवर में करो, पॉन्ड में करो, बैकवाटर में करो, आप नहीं कर सकते। अब कोई नया इंडस्ट्री इस चीज में नहीं घुसेगा, ये बात कोर्ट ने कही। आगे all aquaculture industry, shrimp culture industry, shrimp culture ponds जो भी इस एरिया में रेगुलेट हो रहा है उसको डेमोलिश किया जाए, रिमूव किया जाए। Farmers who are operating traditional improve traditional system, उनको, उनको क्या किया जाए, अप्रूव किया जाए, उनको और उनको मतलब सपोर्ट किया जाए कि वो ज्यादा ज्यादा ट्रेडिशनल फार्मिंग कर सके, इंप्रूव ट्रेडिशनल फार्मिंग कर सके। The agriculture land, salt pan lands, mangrove, wetland, forest land जो भी है उन सबको पब्लिक पर्पसेज के लिए जो बनाया गया है उसको श्रिम्प कल्चर पॉन्ड्स में आप जो है कन्वर्ट नहीं कर सकते, ये बात सुप्रीम कोर्ट ने कही। तो ये बातें सुप्रीम कोर्ट ने कही। इसके अलावा द अथॉरिटी मस्ट, जो अथॉरिटी बनेगी ना सेक्शन थ्री थ्री के अंदर, बाद में बनी थी national coastal zone management authority और नई रूल्स भी बनी बाद में, कोस्टल जोन रूल्स भी, वो अथॉरिटी लॉस को असेस करेगी जो भी इन्वायरमेंट इकोलॉजी को हुआ इस पर्टिकुलर श्रिम्प कल्चर से, प्रॉन फार्मिंग से, और जो भी अफेक्टेड लोग हैं उसको कंपनसेशन दिया जाएगा under the environmental protection act 1986। ये बातें मैंने आपको बताई हुई प्रोविजंस। तो ये केस था, अच्छा केस था एस Jagannath का। बात करेंगे ओलियम गैस लीक की भी बात करेंगे, फिर आपका जो मिथाइल आइसोसाइनेट लीक हुआ था भोपाल गैस ट्रेजेडी, उसके बारे में बात करेंगे बहुत जल्दी। Thanks for watching, keep loving, thanks a lot.